Hello students, आज हम शुरू कर रहे हैं अपना MATHS का first chapter KNOWING OUR NUMBERS। ये चैप्टर आप पिछले वन मंथ से रीड कर रहे हैं स्कूल में और काफ़ी कुछ इसमें सीख रहे हैं और सीख भी चुके हैं, बट डिफ़िकल्टीज हो रही हैं और प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया आपकी हेल्प के लिए। आप इसको देखेंगे तो जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं वो आप बहुत अच्छे से क्लियर कर पाएँगे। इसको देखने के बाद जो चीज़ें आपको नहीं समझ आए आप उसको दोबारा क्लियर कर सकते हैं। इसमें यहाँ हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे अपना कंपैरिजन, फिर ऑर्डरिंग, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना नंबर्स को, large numbers, place values. Place value में एक क्वेश्चन हमेशा रहता है कि नंबर में प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का डिफरेंस आता है, वो निकालने के लिए रोमन न्यूमरल्स हैं, फिर फॉर्मेशन ऑफ नंबर्स और जितनी भी आपकी वर्ड प्रॉब्लम्स हैं वो सारी एक एक करके मैं आपको क्लियर कराऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना first chapter KNOWING OUR NUMBERS और पूरे डिटेल में इसको स्टडी करते हैं। चलिए शुरू करते हैं नंबर्स के साथ। और नंबर्स जो हैं, all over the world people use numbers. In fact numbers have been part of human day to day life since prehistoric times. Many thousand years ago, people knew only small numbers. Gradually, with the advancement of human civilization, people learned how to write and handle large numbers. और उसके लिए उन्होंने सिंबल्स बनाए। Symbols means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. इनको हम यूज करते हैं रिप्रेजेंट करने के लिए एनी नंबर, और जिसको हम बोलते हैं डिजिट्स। इन्हीं डिजिट से मिला के हम किसी भी नंबर को बनाते हैं। जैसे हमें लिखना है अगर 4, 5, 6, 7, 8, तो ये क्या हो गया हमारा एक नंबर हो गया। 45, 6, 7, 8. A group of digits denoting a number is called a numeral. अगर इसी को हम वर्ड्स में एक्सप्रेस कर देंगे तो उसको हम बोलते हैं नंबर नेम, और इसको हम न्यूमरेशन भी कहते हैं। दोनों तरीके से हमको लिखने के लिए आता है। आपको डिजिट्स में भी लिखना होता है नंबर को, अगर नंबर नेम दिया होता है, और अगर डिजिट्स दी हुई हैं तो आपको उन्हें वापस वर्ड्स में लिखना होता है। तो ये एक क्वेश्चन आपका रहता है। दूसरे आपके जो क्वेश्चन आता है उसमें रहता है कि नेचुरल नंबर कौन से होते हैं और होल नंबर्स क्या होते हैं। तो नेचुरल नंबर आपके क्या होते हैं, जो स्टार्ट होते हैं 1 से, यानी कि 1, 2, 3, 4, 5 से लेकर इन्फिनाइट तक, ये सब आपके क्या हैं, नेचुरल नंबर्स हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन क्या बनता है कि सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, स्मॉल नेचुरल नंबर। तो स्मॉल नेचुरल नंबर क्या हुआ, 1 हुआ। और होल नंबर्स जो होते हैं आपके वो कहाँ से शुरू हो रहे हैं, तो वो शुरू होते हैं 0 से और इन्फिनाइट तक जाते हैं। तो आप देख रहे हैं 0, 1, 2, 3, 4, ये सब क्या हो गए, होल नंबर। अब क्वेश्चन किस तरह आता है कि सबसे स्मॉल होल नंबर क्या होता है, तो स्मॉल होल नंबर हमारा क्या रहेगा, 0, जबकि स्मॉल नेचुरल नंबर हमारा क्या है, 1 है।
होल नंबर्स जो हैं वो नेचुरल नंबर हो सकते हैं सारे, लेकिन नेचुरल नंबर्स में जो क्वेश्चन आता है ना वो इस तरीके से इंटरचेंज करके आता है कि सारे नेचुरल नंबर होल नंबर्स होते हैं तो यस, लेकिन क्या सारे होल नंबर्स नेचुरल नंबर्स होते हैं तो नो। क्या कंफ्यूजन हो रहा है आपको? तो दोबारा समझिए कि जो होल नंबर्स होते हैं वो सारे इंक्लूड करा रहे हैं नेचुरल नंबर्स को भी। यहाँ आप देख रहे हैं one two three four five, यहाँ आपका one two three four five है, लेकिन यहाँ ज़ीरो नहीं है। तो सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर्स नहीं होते हैं, वो रॉन्ग स्टेटमेंट होता है। तो एक तो स्मॉल पूछा जाएगा आपसे कि स्मॉल नेचुरल नंबर क्या है, स्मॉल होल नंबर क्या है। इसीलिए मैंने ये आपको सबसे पहले डाला कि तो वन नंबर में तो आपका यही क्वेश्चन आता है। क्लियर? नेक्स्ट, अब हम लोग समझते हैं Indian system of numeration. In Indian system of numeration हम यूज करते हैं ones, thousands, lakhs and crores. तो यहाँ हम इनको सेपरेट करने के लिए, लैक्स एंड करोर्स को सेपरेशन के लिए और रीड करने में हमको डिफिकल्टी ना हो, ईजीनेस हो, उसके लिए हम यूज़ करते हैं कॉमास का। तो commas are use to mark thousand, lakhs and crore. First comma जो हमारा आता है वो आता है हंड्रेड डिजिट के बाद। सेकंड कॉमा हम प्लेस करते हैं टेन थाउजेंड डिजिट के बाद और थर्ड कॉमा हमारा आता है after the ten lakh digit. इस तरीके से हम अपने नंबर्स में कॉमास प्लेस करते हैं जिससे हमें पढ़ते समय आसानी हो। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल में हमने नंबर लिया two three four five six seven eight nine eight. तो यहाँ पर भी हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे? राइट साइड से स्टार्ट करेंगे और फिर लेफ्ट की तरफ जाएंगे और अपना जो कॉमास है उनको प्लेस करेंगे। तो counting three digits, thereafter place comma after ever every two digits. क्या ध्यान रखना है हमको कि हमको ये जो नंबर है हमारा जैसे two three four five six seven eight nine eight, इसमें कहाँ से शुरू करना है? राइट साइड से। राइट साइड से शुरू करने के बाद थ्री डिजिट्स हम देखेंगे और फिर कॉमा प्लेस कर देंगे। लेफ्ट जाते हुए next two digits and next second comma हमारा यहाँ प्लेस हो जाएगा और उसके बाद हमारा third comma next two digit के बाद आएगा। तो इस तरीके से हम इसको रीड करेंगे। Twenty three crore forty five lakh sixty seven thousand eight hundred ninety eight. कोई कंफ्यूजन नहीं है। फर्स्ट ग्रुप हमारा थ्री का बनेगा और उसके बाद के दो ग्रुप्स हमारे टू टू डिजिट्स के रहेंगे। इस तरीके से तीन कॉमा हम प्लेस करेंगे। ये आपका मस्ट क्वेश्चन है और ये आना ही आना है। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं जिसमें नंबर है three eight nine four one two seven five. तो यहाँ भी ये नंबर हमने जो लिखा है three eight nine four one two seven five. इस नंबर में हम यहाँ राइट से शुरू करेंगे, लेफ्ट की तरफ आते हुए थ्री डिजिट्स काउंट करेंगे और कॉमा प्लेस कर देंगे। वेरी इजी। नेक्स्ट फिर टू डिजिट लेंगे और फिर हम कॉमा प्लेस कर देंगे और फिर हम दो डिजिट्स काउंट करेंगे और कॉमा प्लेस कर देंगे। तो इस तरीके से हमने करोड़, लाख और थाउजेंड्स को सेपरेट कर दिया है। तो ये नंबर हमारा क्या रहा, three crore eighty nine lakh forty one thousand two hundred and seventy five. Very easy, हम आसानी से इसको रीड कर सकते हैं। और जब हमारा कन्वर्जन आएगा, क्योंकि इसको हमें वर्ड्स में लिखना होगा अगर, तब भी हमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा और आसानी से हमारे नंबर आएंगे, बिल्कुल भी नंबर कटेंगे नहीं। जो गलतियां होती हैं, जैसे आप इंटरचेंज कर लेते हैं या गलत लिख देते हैं या फिर कॉमा नहीं सेपरेट कर पा रहे हैं, तो आप राइट साइड से पढ़ेंगे। नंबर्स हमारे कैसे रहते हैं, वंस, टेंस, हंड्रेड, फिर thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore. इस टेबल से आप आसानी से समझ सकते हैं। ये आपका इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन है, जिसमें हम करोड़ एंड लैक्स एंड थाउजेंड्स में अपने नंबर को राइट आउट करते हैं। और कॉमा सेपरेट करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर राइट साइड से three digits and next two two digit के ग्रुप बनाते हुए कॉमेंट्स को प्लेस करना है। Clear? International system of numeration. यहाँ सबसे पहले आप इस टेबल को समझिए कि जो आपने इंडियन से पढ़ा है, इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में, उसमें से यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट है। उसी तरीके से यहाँ चले गए वंस, देन टेंस, फिर हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड, लेकिन यहाँ फिर लैख नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, हंड्रेड थाउजेंड। यहीं से डिफ्रेंसिएशन शुरू होता है। डे टू डे लाइफ में हम इंडियन सिस्टम ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसलिए बच्चों को वो बहुत क्लियर होता है और वो आसानी से उसको कर लेते हैं, लेकिन इंटरनेशनल में बहुत गड़बड़ होती है और बहुत नंबर कटते हैं। तो यहाँ आप ध्यान से देखिए कि यहाँ क्या है, हंड्रेड थाउजेंड लिखना है आपको। टेन थाउजेंड के बाद क्या आएगा, हंड्रेड थाउजेंड, और फिर हम जाएंगे मिलियन और देन टेन मिलियन, उसके बाद हंड्रेड मिलियन। यहाँ पे करोड़्स नहीं है, लैक्स नहीं है, ठीक है ना। Hundred million, ten million, million and hundred thousand. तो in this system the first comma comes after the hundredth digit. जो आपकी हंड्रेड वाली डिजिट आएगी उसमें फर्स्ट कॉमा आएगा और सेकंड कॉमा आपका जाएगा जो आपकी हंड्रेड थाउजेंड डिजिट होगी उसके बाद हंड्रेड थाउजेंड डिजिट, और थर्ड कॉमा हमारा आएगा थाउजेंड मिलियन डिजिट के बाद। तो यहाँ हम कितने के ग्रुप बनाएंगे, थ्री थ्री के। उसी तरीके से हम राइट साइड से शुरू करेंगे। जैसे ये हमारा नंबर है two three four five six seven eight nine eight, तो इसको लिखने के लिए हम यहाँ राइट साइड से शुरू करेंगे और थ्री का ग्रुप बनाएंगे एट नाइन एट, देन हमारा फर्स्ट कॉमा ये प्लेस किया हमने, फाइव सिक्स सेवन हमारा सेकंड कॉमा आ गया, टू थ्री फोर। तो इस तरीके से वहाँ हमने पहले थ्री का फिर टू टू के ग्रुप बनाए थे, यहाँ आप सीधा समझिए कि आपको थ्री थ्री के ग्रुप्स बनाने हैं, कोई गलती नहीं होगी, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और इसको रीड करने जाएँगे तो वर्ड्स में हम इसको लिखेंगे two hundred thirty four million five hundred sixty seven thousand eight hundred and ninety eight. तो इसको हमने कैसे लिखा, 234 मिलियन। करोड़ में हमको नहीं लिखना है, ये हमें ध्यान रखना है। राइट साइड से शुरू करना है और थ्री थ्री के ग्रुप्स बनाने हैं। नंबर जब वर्ड्स में हम लिखने जाएँगे तो हम hundred thousand, then million, ten million और हंड्रेड मिलियन का यूज करेंगे। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में जो हम फर्स्ट कॉमा मार्क कर रहे हैं वो थाउजेंड के बाद कर रहे हैं और नेक्स्ट कॉमा हमारा मिलियन के बाद आ रहा है। तो इस सेपरेशन के लिए हम यूज कर रहे हैं कॉमास को। क्लियर? ऑर्डरिंग नंबर्स, यहाँ आप नंबर्स को एक ऑर्डर में लगाएँगे। तो टू वेज हैं आपके पास नंबर्स को अरेंज करने के। One is ascending order and the other one is descending order. Ascending order में जो अरेंजमेंट रहता है नंबर्स का, the arrangement of numbers from the smallest to the greatest and it's known as ascending order. यानी कि नंबर्स को आपको स्मॉल से बिगर की तरफ लेकर जाना होता है, जो भी आपको गिवन होगा। ये चीज़ें टफ नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है, एक तो MATHS का बहुत प्रेशर हो जाता है बच्चों पे कि हाँ MATHS का एग्ज़ाम है या फिर हम MATHS पढ़ रहे हैं, तो वो प्रेशर आपको अपने ऊपर से हटाना है। दोनों अगर दिए हैं क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है सबसे पहले तो। असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर दोनों में करना है या सिर्फ एक में करना है। कभी-कभी आप एक कर लेते हैं और एक छोड़ कर आ जाते हैं। इंडियन और इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में भी यही होता है कि क्वेश्चन में चेक करना है कि दोनों पूछे हैं या एक पूछा है। आप लोग जल्दी जल्दी करते हैं, फिर आधा नंबर आता है आधा नहीं आता है, आधा ही कर कर आप आ जाते हैं, है ना। तो पूरा नंबर हमें पढ़ना है। और दूसरा ये जो डिजिट्स दी होती हैं इनको हमें कभी आपस में इंटरचेंज नहीं करना है, और जैसे नंबर्स हमें लिखे हैं दिए हैं उन्हीं फिगर्स को हमें लेके वर्कआउट करना होता है। बच्चे अगर अक्सर मैंने देखा फिगर्स को चेंज कर देते हैं और उसके बाद प्लस माइनस में भी गलती आती है और सारे के सारे नंबर आपके कट जाते हैं, जबकि पूरा मेथड ठीक होता है, पूरा सवाल भी ठीक होता है, लेकिन बस कहीं जीरो नहीं प्लेस किया, कहीं टू के नीचे फोर नहीं लिखा और फिर दिक्कत हो जाती है, है ना। तो अच्छे से इसको समझिए कि the arrangement of numbers from greatest to the smallest अगर आप जाएँगे तो फिर क्या कहलाएगा वो वो हो जाएगा हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर। अब इस एग्जाम्पल से हम समझते हैं, ये क्वेश्चन में हमें दिया है, अलग-अलग नंबर्स हमें दिए हैं, जैसे 328, 629, 5437, 163, 4904। अब ये नंबर्स जो हैं इसमें आप देखिए कि कुछ नंबर्स जो हैं वो हमारे डिजिट्स में ही हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे सिर्फ थ्री डिजिट्स हैं, यहाँ पे फोर हो गई, तो ये नंबर बड़ा होगा और ये भी बड़ा होगा। तो हमें पहले ध्यान रखना है कि ग्रेटर नंबर कौन से हमें दिखाई दे रहे हैं, तो हम ग्रेटर्स को देख लेंगे। फिर स्मॉल हमें दिख रहा है यहाँ पे कि six two nine, three two eight और वन सिक्स थ्री में थ्री थ्री डिजिट्स हैं। तो सबसे पहले हम इन तीनों को लेंगे और इसमें देखेंगे कि फर्स्ट नंबर पे हमारी डिजिट कौन सी है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि वन है, यहाँ पर सिक्स और यहाँ पर थ्री है। तो अब थ्री, सिक्स और वन में स्मॉल कौन सा है? स्मॉल नंबर हमारा क्या है? वन। तो हम कौन सी डिजिट लगेंगे? 163 और इसको सबसे पहले रखेंगे। 163 स्मॉल है किससे? 328 से, क्योंकि अगेन सिक्स एंड थ्री में स्मॉल कौन है? थ्री। फिर 629 प्लेस करेंगे और नेक्स्ट हमारा नंबर आएगा 4904 और लास्ट नंबर हमारा आएगा 5437। तो ये क्वेश्चन इजी था क्योंकि इसमें जो फर्स्ट डिजिट्स थी वो अलग-अलग थी। फोर जो है वो स्मॉल है फाइव से, है ना, तो हमने इसको इजीली प्लेस आउट कर दिया है। अगर सेम डिजिट्स होती हैं फर्स्ट पोजीशन पे तो फिर हम सेकंड डिजिट चेक करते हैं और सेकंड भी सेम है तो हम थर्ड पर जाते हैं और थर्ड भी अगर सेम है तो फिर हम फोर्थ डिजिट को चेक करते हैं कि फोर स्मॉल है तो फिर हम स्मॉल वाले को पहले लिखते हैं। अब ये हमने एक बार असेंडिंग ऑर्डर में लगा लिया तो अब हमारी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। डिसेंडिंग में लगाना है मीन्स इसका अपोजिट, जो लास्ट वन है उसको हम सबसे पहले लिख देंगे। 5437 ग्रेटर नंबर जो है वो हमारा फर्स्ट पोजीशन पे आएगा और उसके बाद एज इट इज हम उन नंबर्स को लिखते हुए चले जाएँगे जो हमने असेंडिंग में किया है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें क्या करना है, सबसे पहले ग्रेटर नंबर लेना है, उसके बाद उससे स्मॉल, उससे स्मॉल और देन उससे स्मॉल और फिर लास्ट में हमारा सबसे स्मॉल नंबर आ जाएगा। तो ये एक इजी मेथड है, इस तरीके से हम दोनों को प्लेस करते हुए चलेंगे और आप सभी को ये सब क्लियर हो गया हो गया। Face value and place value. तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। फेस वैल्यू वो होती है जो नंबर इटसेल्फ खुद होता है, उसका जो भी नंबर है, अगर फाइव है तो उसका फेस वैल्यू फाइव ही रहेगा, नाइन है तो नाइन का फेस वैल्यू नाइन होगा, है ना। तो फेस वैल्यू वही होती है जो नंबर होता है और प्लेस वैल्यू में उस नंबर को हमने प्लेस कहाँ किया है। इंडियन सिस्टम में भी और इंटरनेशनल में भी मैंने टेबल बना के पूरा आपको प्लेसिंग बताया था कि वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड। तो जो डिजिट हमें दी है वो हमारे नंबर में किस प्लेस पर आ रही है, उस प्लेस से हम मल्टीप्लाई उस नंबर को करेंगे और उसकी प्लेस वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। इस तरीके से हम उसे कैलकुलेट करते हैं। तो in Indian system of numeration the value of a digit depends on the place It occupies in a number. The face value of a digit in a number remains as it is. वो चेंज नहीं होती है, चाहे वो किसी भी प्लेस पे हो। Whatever place it may be occupying. Face value of 6 in 4 3 2 6 8 7 9 5 is just 6, none other than anything. 6 है तो 6 ही उसकी फेस वैल्यू रहेगी। अब इसके बजाय हम कोई और नंबर ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें नंबर लिया हमने 4 5 6 7 3 और यहाँ पे हमें निकालनी है अपनी फेस वैल्यू 4 की, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये हमने कहाँ प्लेस किया हुआ है। 4 की प्लेस वैल्यू जो है वो डिफरेंट होगी, लेकिन फेस वैल्यू 4 ही रहेगी। The place value of a digit in a number depends upon the place it occupies in the place value chart. Face value से प्लेस वैल्यू डिफरेंट होती है। प्लेस वैल्यू में हम प्लेसिंग देखते हैं कि हमने उस नंबर को कहाँ डिजिट में प्लेस किया है। जैसे अगर हमें 5 की प्लेस वैल्यू निकालनी है और नंबर है हमारा 5 4 3 8 9 5 1 4 0, तो हमारे पास यहाँ पर दो फाइव हैं। एक 5 हमने सबसे पहले प्लेस किया है और एक 5 हमने 1000 की पोजीशन पे प्लेस किया हुआ है। तो हम क्या करेंगे कि 5 को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे और हमारे पास 5000 आ जाएगा, है ना। तो ये इस वाले 5 की प्लेस वैल्यू हो गई। और सेकंड 5 की प्लेस वैल्यू के लिए हम 5 को मल्टीप्लाई कर देंगे जिस पोजीशन पे हमने उसको रखा है और उसका भी हमें प्लेस वैल्यू मिल जाएगी। अब हमें क्वेश्चन आता है, अगर इस तरीके से जैसे यहाँ हमने 5 की प्लेस वैल्यूज निकाली हैं तो नॉर्मल क्वेश्चन रहता है कि आप 5 की दोनों प्लेस वैल्यूज कैलकुलेट करिए और फिर उसमें डिफरेंस बताइए। तो यहाँ जैसे आपने ये दोनों निकाली हैं, 8 जीरोस हैं इसके बाद, तो वो आप इस नंबर को लिखेंगे। आपको क्या करना होता है, इनका डिफरेंस बताना होता है कि इन दोनों नंबर्स में डिफरेंस बताइए। तो हम सिंपली क्या करेंगे, इनका जो प्लेस वैल्यू हो वो निकालेंगे और उसके बाद इनको आपस में माइनस कर देंगे। माइनस करना यानी कि हमें क्या करना है, डिफरेंस निकालना है। क्वेश्चन रहेगा कि पहले आप कोई भी एक नंबर है और वो दो बार उस डिजिट में आया होगा और उसकी प्लेस वैल्यू आप निकालोगे, फिर उसका डिफरेंस आपसे पूछा जाएगा। तो हम सिंपली इसी तरीके से जिस प्लेस पे वो है मल्टीप्लाई करके उसकी प्लेस वैल्यू निकालेंगे, फिर उन दोनों को बिगर में से स्मॉलर को हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। माइनस करने के बाद जो नंबर हमारे पास आएगा, यहाँ हम कैरी लेंगे, जैसा आप सब बच्चे जानते हैं, यहाँ 10 हो जाएगा और यहाँ 9, यहाँ पर भी 9 और यहाँ क्या रह जाएगा 4। उसके बाद ये 10 में से 5, 5 में आ गया हमारे पास, ये 9, 9 और यहाँ 4 आ गया आपके पास। क्लियर?
तो इस तरीके से ये हमारे पास जो निकल के आया आंसर, ये हमारा क्या हो गया, डिफरेंस हो गया दोनों प्लेस वैल्यूज में से। एक नंबर रहता है कि आपको प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू में भी डिफरेंस पूछा हो जाता है। अगर यहीं पे हमारे पास जैसे एट है इसमें डिजिट में, तो एट वंस आया, एक बार आया है, तो एट की जो फेस वैल्यू है वो एट ही है, लेकिन ये है किस पोजीशन पे, लैख की पोजीशन पे है, तो वो क्या होगा, इसका प्लेस वैल्यू हो गई। फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू में माइनस करके भी डिफरेंस निकाला जाता है और वो क्वेश्चन भी आता है कि आप फेस वैल्यू प्लेस वैल्यू का डिफरेंस बता दीजिए। वहाँ पे भी आप प्लेस वैल्यू कैलकुलेट करेंगे इसी तरीके से और फिर सिंपली उसमें से फेस वैल्यू को माइनस कर देंगे तो आपका डिफरेंस आ जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन आपके पास आते हैं, या तो दोनों का प्लेस वैल्यू आपको पूछा जाएगा फिर डिफरेंस निकालना होगा, या फिर फेस वैल्यू या प्लेस वैल्यू में से डिफरेंस निकालना होगा। तो आपको इसी तरह करना है और कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। ज़ीरो जो है उसको जो वैल्यू होती है उसकी सेम होती है, प्लेस वैल्यू भी और फेस वैल्यू भी, यानी कि ज़ीरो। ज़ीरो को लेके बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, वो कंफ्यूजन आपको नहीं करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। आपको ध्यान रखना है कि ज़ीरो की प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू दोनों ज़ीरो ही होती है। ऐसे ही नंबर हैं ten, twenty, hundred, two hundred, तो यहाँ पर भी ये ज़ीरोज़ जो हमने यूज़ किए हैं ये प्लेस होल्डर्स हैं हमारे, है ना। अब हमें अगर इन्हीं को चेंज करना है, जैसे यहाँ पर आप कोई और नंबर ले लीजिए, हमने ले लिया थ्री, है ना। तो नंबर हमारा क्या होगा, यहाँ लिख लेते हैं हम लोग five four three eight nine five one four zero. अब हमें पूछा जाए अगर कि थ्री की फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू का डिफरेंस बता दीजिए, तो फेस वैल्यू जो होगी थ्री की वो कितनी होगी, थ्री ही होगी, है ना। लेकिन जो प्लेस वैल्यू हम निकालेंगे वो हमारी कितनी होगी, थ्री और मल्टीप्लाइड बाई जिस पोजीशन पे थ्री रखा हुआ है, तो ones tens hundred thousand ten thousand, ten thousand के बाद lakh ten lakh, ten lakh की पोजीशन पे हमारा थ्री है, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। और हमारी जो पोजीशन है उसको हम क्लियर करेंगे इस तरीके से, आंसर निकालेंगे और इसमें से हम थ्री को माइनस कर देंगे। नाउ इट्स प्रैक्टिस टाइम, जो कुछ हमने पढ़ा है अब उसकी हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, इस क्वेश्चन में आप देखिए, place commas correctly and write the numerals.
Seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इसको न्यूमरल्स में प्लेस आउट करेंगे। ठीक है, नंबर्स में हम इसको राइट आउट करते हैं। तो seventy three lakh seventy five thousand and three hundred seven. तो इधर राइट साइड से मैंने आपको बताया था हम ग्रुपिंग करते हैं और ये हमारे हो गए थ्री डिजिट्स और उसके बाद हम यहाँ कॉमा प्लेस करेंगे, फिर दो डिजिट का ग्रुप बनाएँगे और यहाँ हमारा कॉमा आएगा। तो ये कितना हो गया, seventy three lakh seventy five thousand three hundred and seven. ये आपका ए वाले का सॉल्यूशन है, जिसमें आपको पहले नंबर को न्यूमरल में लिखना है और उसके बाद कॉमास प्लेस करने हैं। अब आते हैं हम बी पार्ट पर। तो ये है नाइन करोड़ फाइव लाख। तो उसी तरीके से हम इसको पहले न्यूमरल में नोट आउट कर लेते हैं कि nine crore five lakh forty one. Now it's clear. देखिए आप यहाँ से पढ़िए तो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore हो गया ना। तो कितना हो गया ये फाइव, आपका nine crore five lakh forty one. Right side से हम लेफ्ट की तरफ जाएँगे और ये थ्री का ग्रुप बना के यहाँ कॉमा प्लेस करेंगे और उसके बाद एक कॉमा हमारा फाइव के बाद आएगा, है ना। फिर ये दो का ग्रुप बना के यहाँ नाइन के बाद एक कॉमा हम प्लेस आउट करेंगे और इसको रीड करेंगे। तो रीड करने में भी बहुत इजी हो जाता है। आप देखिए कॉमास प्लेस करने के बाद हो गया ये nine crore five lakh forty one. Clear, मेरे ख्याल से कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सी वाला part, seven crore fifty two lakh twenty one thousand three hundred and two. और ये सब इंडियन सिस्टम में है तो ये आप डे टू डे लाइफ में भी वर्ड सुनते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले हम इसको उसी तरीके से न्यूमरल्स में लिख लेते हैं। Seven crore fifty two lakh twenty one thousand and three hundred two. तो ये आ गया हमारा न्यूमरल। अब इस न्यूमरल में हम थ्री का group and again two two के ग्रुप, कितना सिंपल है। और ये हमारा हो गया seven crore fifty two lakh twenty one thousand three hundred and two और आपको एक नंबर मिल जाता है। क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए D fifty eight million four hundred twenty three thousand two hundred two. अब ये इंटरनेशनल सिस्टम है, इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए हम इसको कैसे लिख रहे हैं। पहले हम इसको कन्वर्ट करते हैं न्यूमरल में, तो fifty eight four twenty three and then two hundred two. अब इसमें और इंडियन सिस्टम में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, जैसे मैंने पहले बताया था, इसमें हम थ्री थ्री के ग्रुप्स बनाते हैं।
यहाँ 202 राइट से शुरू किया, लेफ़्ट साइड आए और ये हमारा फ़र्स्ट थ्री का ग्रुप हो गया। अगेन भी हमारा थ्री का ही ग्रुप रहेगा जहाँ हम कॉमा प्लेस करेंगे। अब ये कितना हो गया हमारा? 58 million four hundred twenty three thousand two hundred two. Next E वाला क्वेश्चन है हमारा twenty three lakh thirty thousand ten. तो इसको पहले हमें क्या करना है, न्यूमरल में लिखना है। Twenty three lakh thirty thousand और आपका कितना है टेन। सिंपली इसमें तो इजी है, आपको थ्री का ग्रुप बनाना है और उसके बाद एक टू का बनाना है। तो कितना हो गया ये twenty three thirty zero one zero. ये अभी इसमें कुछ मिस्टेक लग रही है मुझको, तो इसको हम करेक्ट कर लेते हैं। न्यूमरल लिखने में पहले हम इसका न्यूमरल दोबारा प्लेस करते हैं और फिर से इसको राइट आउट करते हैं। तो ये कितना है हमारा twenty three lakh thirty thousand ten, या दोबारा हम इसको यहाँ लिखते हैं twenty three lakh thirty thousand ten. Clear? तो अब इसमें फ़र्स्ट ग्रुप हमारा थ्री का रहेगा और फिर हम टू टू के ग्रुप में कॉमास प्लेस करेंगे। Now it's perfect twenty three lakh thirty thousand ten. Clear? इस तरीके से आपको राइट आउट करना है। सेकेंड क्वेश्चन है insert comma suitably and write the names according to Indian system of numeration. यहाँ हमें इंडियन सिस्टम के हिसाब से नाम पहले वर्ड्स में लिखना है, ठीक है ना। अभी हमें ऊपर क्या दिया था, वर्ड्स में दिया था और हमने न्यूमरल्स में लिखा था। यहाँ हमें न्यूमरल्स पहले से दिए हुए हैं, हमें इसको पहले वर्ड्स में लिखना है और उसके बाद इसमें सूटेबली कॉमा भी लगाने हैं। तो कॉमाज आप प्लेस करेंगे तो किस तरीके से आएँगे, राइट साइड से आप लेना शुरू करेंगे और कहाँ जाएँगे, लेफ्ट में। तो फर्स्ट ग्रुप आपका थ्री का रहेगा और फिर टू टू के ग्रुप हम बनाएँगे। अब इसको आप रीड करिए तो eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two. अब इसको हम यहाँ लिख देते हैं तो eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two.
thousand seven hundred sixty two. इसी तरीके से आपको सारे नंबर्स को वर्ड में लिखना है और न्यूमरल्स भी उसमें प्लेस आउट करने हैं। जैसे ये नंबर है, इसमें भी आप क्या करेंगे, राइट साइड से जाएँगे, थ्री का ग्रुप बनाएँगे और फिर टू टू के ग्रुप बताते हुए कॉमास प्लेस करेंगे। तो ये कितना हो गया आपका eighty five lakh forty six thousand two hundred eighty three. Clear? Eighty five क्या है आपके लैख हैं और फोर्टी सिक्स थाउजेंड है और टू हंड्रेड एट्टी थ्री। इस तरीके से आप इस नंबर को वर्ड्स में राइट आउट कर देंगे। यहाँ लिखने में थोड़ी सी डिफिकल्टी आ रही थी, इसीलिए मैंने ये वर्ड्स में नहीं लिखा है, इसको आप थोड़ा सा खुद करेंगे। Insert comma suitably and write the names according to international system of numeration. ये तो और भी इजी है, जैसा मैंने आपको बताया था क्या करना है आपको, थ्री थ्री के ग्रुप्स बनाने हैं। तो वहाँ याद रखिए कि थ्री का ग्रुप बनाया, टू टू का बनाया, कॉमा प्लेस कर दिया। यहाँ आपको क्या करना है, तो बस थ्री थ्री के कॉमा ग्रुप्स बना देने हैं। तो जीरो तक हमारा कितना हुआ, थ्री का ग्रुप हो गया, और फिर नाइन टू वन एक थ्री का ग्रुप ये हो गया, तो हमने यहाँ कॉमा प्लेस कर दिया। अब हमारा ये कितना हो गया, सेवेंटी एट मिलियन। क्या हो गया, सेवेंटी एट मिलियन। और कितना हुआ, नाइन हंड्रेड। आपको ऐसे नहीं लिखना, आपको पूरा वर्ड्स में लिखना है। यहाँ मुझे थोड़ी डिफिकल्टी आ रही थी इसलिए मैंने इस तरह लिख लिया है, nine hundred twenty one thousand. Clear, thousand और कितना है आपका, नाइन्टी टू, नाइन्टी टू। इसी तरीके से इस वाले वर्ड्स हम उसमें भी लेंगे न्यूमरल में कि हम थ्री थ्री के अपने ग्रुप्स बना लेंगे। तो एक यहाँ कॉमा रहेगा, एक कॉमा हमारा यहाँ हम प्लेस आउट कर देंगे। क्लियर? तो यह हमारा नंबर क्या हो जाएगा, सेवन मिलियन। इस बार कितना हो गया, सेवन मिलियन और four hundred fifty two thousand, four hundred fifty two thousand, fifty two thousand two hundred eighty three, two hundred eighty three.
क्लियर? तो इस तरीके से आप इसको वर्ड्स में राइट आउट कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चलिए अब हम फटाफट से क्वेश्चंस अपने आगे सॉल्व करते हैं और प्रैक्टिस अपनी और ज़्यादा मजबूत करते हैं। तो पहला नंबर है जिसको हमें एक्सपेंड फॉर्म में लिखना है four two six seven eight nine. तो हम इसकी निकालेंगे प्लेस वैल्यू और उसको कर देंगे मल्टीप्लाई उस डिजिट के साथ। तो यहाँ आ जाएंगे हमारे फाइव जीरोस, जितने नंबर आपके बाद में हैं राइट साइड में उतने जीरोस आप सिंपली प्लस कर दीजिए, कभी गलत नहीं होगा। टू लिखिए, टू के बाद आप उसकी प्लेस वैल्यू के साथ उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए सिंपली। नेक्स्ट नंबर है हमारा सिक्स और उसको हम उसकी प्लेस वैल्यू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे plus seven multiplied by hundred क्योंकि ये हंड्रेड पोजीशन पे है, plus eight multiplied by ten and nine multiplied by one क्योंकि ये वंस की पोजीशन पे है। तो हो गया ये हमारा एक्सपेंडेड फॉर्म। सेकंड क्वेश्चन और मैं आपको करती हूँ, थर्ड आप अपने आप कर लीजिए या फिर एक सी वाला मैं कर देती हूँ। देखिए eight nine zero four two five nine, simple है, जो नंबर जहाँ है उसके बाद जितने नंबर्स डिजिट्स हैं उतने जीरोस आप प्लेस कर दीजिए, कोई मिस्टेक नहीं होगी। ठीक, तो यहाँ हमारे इस तरीके से जीरोस आ गए और nine multiplied by five zeros हमने प्लेस करने हैं। प्लस ज़ीरो को हम बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे कि ये ज़ीरो है तो हम इसे ना लिखें, ऐसी गलती हम नहीं करेंगे। उसको प्लस में ज़ीरो में लिखना है हमें। मल्टीप्लाई ज़ीरो को आप किसी भी डिजिट से करिए ज़ीरो ही आता है, इसलिए आपको सिंपल ज़ीरो लिखना है। और फोर को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके शो करना है। ये प्लस का साइन है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है। क्लियर, ये दोनों प्लस हैं। और थाउजेंड के बाद नेक्स्ट नंबर हमारा आता है टू। टू को मल्टीप्लाई हमने करना है हंड्रेड से, plus five multiplied by ten plus nine multiplied by one. तो ये आप करेंगे खुद लास्ट वाला, और नहीं होता है तो मुझे कमेंट करके बताइए। अब हमें लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में, तो वो अपोजिट है इससे कि हम जो मल्टीप्लिकेशन में नंबर हैं उनको मल्टीप्लाई करने के बाद नंबर को ऐड करके सिंपली राइट आउट कर देंगे। जैसे ये हमारा 2453 है, तो हमें इसे इस तरीके से न्यूमरल में लिखना है। सिंपल, क्लियर हो रहा है आपको?
ये कितना है? आपका 2000, ये है 400, ये है 50, ये है 3, तो नंबर हो गया हमारा 2453। नेक्स्ट नंबर को भी हमें इसी तरीके से चेंज करके लिखना है, जीरोस हमें सप्रेस कर देने हैं, ठीक है। तो seven four nine two six, seven four nine six two six two, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये नंबर हमारा हो गया seven lakh forty nine thousand two hundred sixty two, correct. ये नंबर हमें लिखना है, तो ये हमारी क्या हो गई, स्टैंडर्ड फॉर्म हो गई। अब हमें ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आता है, जो सेवेंथ है उसको देखिए, find the difference between place value of four in four six three five four seven. तो यहाँ दो बार फोर दिया है, एक बार हंड्रेड पोजीशन पे दिया है, हंड्रेड से आगे बढ़िए तो thousand, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, तो टेन लैख की पोजीशन पे फोर है और हंड्रेड की पोजीशन पे, तो इसकी दो प्लेस वैल्यूज हो गई। फर्स्ट वैल्यूज प्लेस वैल्यू हम निकालेंगे, ये हो गई हमारी फर्स्ट प्लेस वैल्यू, और दूसरी कितनी है हमारी फोर हंड्रेड। क्लियर? क्योंकि यहाँ फोर कहाँ है, हंड्रेड पोजीशन पे है, तो हम उसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर हंड्रेड। तो ये जो सेकंड फोर है उसकी प्लेस वैल्यू है, और जो फर्स्ट फोर है वो हमारा कहाँ था, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, ten lakh की पोजीशन पे। तो हमने यहाँ सिक्स जीरोस प्लेस किए हैं और फोर लिखा है, ठीक है। तो ये हमारी फर्स्ट प्लेस वैल्यू फोर की है, और अब हम बच्चों इसको कर देंगे माइनस। तो डिफरेंस निकालने का मतलब क्या होता है, माइनस करना। तो यहाँ आ गया हमारा ज़ीरो ज़ीरो। अब आपको पता है हम यहाँ से कैरी लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, फोर की जगह थ्री, और बाकी सब ये क्या हो जाएंगे, नाइन हो जाएंगे। आपके कितने हो जाएंगे, नाइन। तो नाइन में से हम कितना माइनस कर देंगे, फोर माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। और यहाँ as it is nine nine nine, तो नंबर हमारा हो जाएगा four triple nine five zero zero. ये हमारा क्या निकल के आया, दोनों प्लेस वैल्यूज का डिफरेंस। क्लियर, ये है हमारा डिफरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the difference between place value and face value of seven in six four seven zero nine five four three. ये नंबर ज़रूर आते हैं इस तरीके के क्वेश्चन जहां आपको प्लेस वैल्यूज फेस वैल्यूज में भी डिफरेंस या फिर प्लेस वैल्यूज का डिफरेंस रहता है, ठीक है।
तो इसको हम करने के लिए क्या करेंगे, सेवेंथ वाले को सिर्फ हमें फेस वैल्यू पूछा है इन्होंने, सेवन नंबर में सिर्फ एक बार आया है और वो किस पोजीशन पे है, देखिए ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh. Seven कहाँ है, लैख की पोजीशन पे है। तो इस तरीके से हम फाइव जीरोस लिखेंगे और फेस वैल्यू हमें पता है जो नंबर खुद होता है वही होती है, तो हम उसको उससे माइनस कर देंगे। तो माइनस करने के लिए यहाँ हमारा कितना रह गया वह सिक्स और बाकी सब ये क्या हो गए नाइन। क्लियर। अब नाइन में से हम सेवन को माइनस कर देंगे तो यहाँ हमारा कितना आ गया टू और ये हमारे नाइन आ गए और यहाँ कितना हो गया सिक्स। तो ये हमारा क्या हो गया डिफरेंस, किसका हो गया, ये डिफरेंस है फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू का, और ये दो प्लेस वैल्यूज में डिफरेंस है। तो ये क्वेश्चन दोनों तरीके से आता है, तो ये ध्यान से आप देख लीजिए और इसको दोनों तरीके से कर लीजिएगा। फिर है write all five digit numbers using the digits six three nine four. तो ये तो सिंपल है, आप कर लेंगे। इसमें क्या करना है, आपको डिजिट्स को फॉर्म करना है अलग अलग तरीके से, है ना। Five digit numbers using the digits, आपको क्या करना है, जितने भी फाइव डिजिट नंबर इन डिजिट्स को मिलाकर बन सकते हैं एक एक बार, उतना आपको इनको मिला मिलाकर अलग अलग फॉर्म में करके लिखना है। एक और क्वेश्चन है जो मेरा छूट रहा है एट्थ वाला, how many six digit numbers are there in all. देखिए ये क्वेश्चन बहुत इम्पोर्टेंट है और ये आता है क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। इसको देखिए, how many six digit numbers are there in all. तो इसको करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, हाईएस्ट सिक्स डिजिट नंबर। कैसे करेंगे हम, जो हाईएस्ट सिक्स डिजिट नंबर होगा वो लिखेंगे हम, और उसके बाद माइनस किससे करेंगे हम, स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर से, स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर, और क्या कर देंगे, इनको माइनस करने के बाद जो आएगा उसमें प्लस वन कर देंगे। तो आपको पता है कोई भी नंबर अगर हमें हाईएस्ट करना होता है तो हम नाइन ले लेते हैं। जैसे अगर हम सिक्स नाइन ले लें तो वो हमारा हो जाएगा सिक्स डिजिट्स का हाईएस्ट नंबर, ठीक। और अगर हमें नंबर का स्मॉलेस्ट लेना होता है तो हम वन लिख के जीरोस ले लेते हैं, तो ये हमारा हो जाता है स्मॉलेस्ट नंबर, ठीक। ये हो गया हमारा हाईएस्ट नंबर, ये हो गया स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर। अब हम इन दोनों को क्या कर लेंगे? माइनस कर लेंगे, ठीक है? माइनस करने के बाद जो नंबर हमारे पास आएगा उसमें हम प्लस क्या कर देंगे? वन। तो इस डिजिट में हमें प्लस यहाँ लिख देती हूँ मैं अलग से, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। ये नंबर हमने माइनस करके निकाला, इसमें हम प्लस वन कर रहे हैं। तो नाइन और वन कितना हो गया? ज़ीरो। वन कैरी गया, नाइन और one zero, again one carry हो गया, नाइन और one zero, again one carry, nine one zero, nine one zero. और ये हमारा आ गया कि हमारे कितने सिक्स डिजिट नंबर होते हैं। ये क्वेश्चन आप बहुत ध्यान से देख लीजिए। एट नंबर का मैंने आपको कराया है, ये आता है और आपको इस तरीके से इसको करना है। Highest six digit number minus five six, जो स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर है वो लेंगे और उसमें एक हम प्लस कर देंगे तो हमारा नंबर निकल कर आ जाएगा। Clear? Roman numerals. Roman numerals में और हिंदू अरेबिक सिस्टम में नंबर्स को लिखने के लिए वन को हम प्लेस कर रहे हैं इस तरीके से, इस सिंबल से। फाइव के लिए वी लेते हैं, वन के लिए आई, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी को हम डिनोट करते हैं एल से, हंड्रेड सी से डिनोट होता है और फाइव हंड्रेड डी से, वन थाउजेंड को हम एम से डिनोट करते हैं। तो ये तो हो गए हमारे न्यूमर रोमन न्यूमरल्स रखने के लिए जो हमने डिनोशंस लिए हैं वो। फिर कुछ रूल्स होते हैं जिनका हमें ध्यान रखना पड़ता है। If a symbol is repeated, its value is added as many times as it occurs. जैसे अगर हम तीन बार आई लिखेंगे तो इसका मतलब क्या हो गया कि हम थ्री लिखना चाह रहे हैं। तो ये किसके बराबर हो गया? थ्री के। जितनी बार आप उसको रिपीट करेंगे उतनी बार उसकी वैल्यू ऐड होगी। तीन बार से ज़्यादा कोई भी सिंबल आप रिपीट नहीं करेंगे और वी, एल और डी को कभी भी रिपीट नहीं किया जाता। अगर हम नंबर लिख रहे हैं और इनको हमने एक बार यूज़ कर लिया है तो हम इनको दोबारा से नंबर लिखने में यूज़ नहीं करेंगे। सिर्फ आई, एक्स, सी और एम को हम रिपीट कर सकते हैं, ठीक। अगर स्मॉलर न्यूमरल है और उसको हमने एक बड़े नंबर के लेफ्ट साइड में लिखा है तो वो हमेशा क्या होता है? सब्ट्रैक्ट होता है। और अगर राइट में लिखा है तो वो ऐड होता है। जैसे अगर मैंने वी लिखा और उसके साथ में आई लिख दिया तो ये हमारा क्या हो गया? सिक्स। लेकिन अगर मैंने वी लिखने के बाद लेफ्ट में आई लिखा है तो ये हो गया फोर। यानी कि अगर मैं लेफ़्ट में बड़े नंबर से स्मॉल नंबर लेफ़्ट में प्लेस आउट करूँगी तो वो माइनस होगा, लेकिन राइट में करूँगी तो वो प्लस होगा। क्लियर? ये हमारे रूल्स हैं रोमन न्यूमरल्स लिखने के लिए। और अब हम एग्जाम्पल से समझते हैं। तो पहले हमें हिंदू अरेबिक नोटेशन में कुछ नंबर्स दिए गए हैं, जैसे पहला नंबर है थर्टी सिक्स और इसको हमें लिखना है रोमन न्यूमरल्स में। तो कभी भी आपकी मिस्टेक नहीं होगी अगर आप इसको अलग-अलग करके पहले लिख लेंगे इस तरह। थर्टी कैसे बना है मिलके? थर्टी प्लस सिक्स से। थर्टी को हम कैसे लिख सकते हैं? Ten plus ten plus ten plus six. देखो जिस तरीके से सबसे इजी हो सकता है और आपको समझ आ सकता है वो मैं कराने की कोशिश कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम अपने नंबर को इस तरीके से लिख लेंगे। थर्टी कैसे बनाए? थर्टी प्लस सिक्स से। और थर्टी को कैसे राइट आउट किया जा सकता है? Ten plus ten plus ten plus six से। कभी कोई मिस्टेक आपकी नहीं होगी। टेन लिखने के लिए हम किस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं? एक्स का। ऊपर आप टेबल में भी देख सकते हैं कि हम यहाँ एक्स और टेन का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, तो वही टेन हम यहाँ ले लेंगे अपना डिनोशन के लिए। तो हमारे कितने आएँगे एक्स? थ्री। फिर हमको क्या लिखना है? सिक्स लिखना है। तो सिक्स लिखने के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? वी का और आई का, जो मैंने पहले यहाँ भी आपको लिख कर दिखाया था सिक्स, उस तरीके से ये हमारा क्या हो गया? सिक्स। तो ये पूरा नंबर हमारा क्या बन गया? ट्रिपल एक्स और वी आई. ये क्या हो गया? Thirty six. क्लियर? अब इसी तरीके से हमको सेकंड नंबर अपना लिखना है फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव को भी हमने कैसे लिखा होता है? फोर्टी प्लस फाइव। ठीक है, और फोर्टी को हम कैसे लिख सकते हैं? अगर हम फिफ्टी में से टेन माइनस कर दें तो हमारा क्या आ जाएगा? फोर्टी आ जाएगा, और प्लस उसमें फाइव जोड़ दें तो क्या हो जाएगा? फोर्टी फाइव। अब आपको यहाँ ऊपर दिख रहा है कि आपको एल साइन लिखना होता है फिफ्टी के लिए, तो फिफ्टी में से आपको क्या माइनस करना है? एक्स। सिंपल। तो हम क्या लिख देंगे? यहाँ हम लिखेंगे एल और एल के लेफ्ट साइड में हम क्या लिख देंगे? एक्स, जो डिनोट करता है टेन को, और यहाँ लिख देंगे वी। तो ये हो गया हमारा एक्स एल वी फोर्टी फाइव को जो हमें डिनोट करके बता रहा है। क्लियर? नेक्स्ट नंबर है हमारा थर्ड वाला सिक्सटी नाइन। अब सिक्सटी नाइन को आप कैसे लिखेंगे वो बताइए। Sixty plus nine, sixty plus nine, और सिक्सटी को हम कैसे लिख सकते हैं? Fifty plus ten.
क्लियर? तो फिफ्टी प्लस टेन क्या होता है? सिक्सटी और प्लस उसमें नाइन और जोड़ दीजिए। अब फिफ्टी का साइन आपके पास क्या है? एल। टेन आप कैसे लिखते हैं? एक्स। और नाइन लिखने के लिए अगेन हमको क्या करना होगा? टेन में से आई को माइनस कर देना होगा। तो ये क्या हो गया हमारा? सिक्सटी नाइन आ गया। क्लियर? अब हमें लिखना है फाइव फोर ज़ीरो। नेक्स्ट हमें क्या लेना है? पहले इरेजर लेकर मैं इनको रब कर देती हूँ और फिर आपको नेक्स्ट जो है नंबर करके दिखा देती हूँ, जिससे यहाँ थोड़ा सा स्पेस हो जाए। चलिए अब हम नेक्स्ट नंबर आपका लेते हैं, जो है हमारा फाइव फोर ज़ीरो। दूसरा कलर ले लेते हैं जिससे हमें दिक्कत ना हो। ठीक है, आई वी में हमारा कितना है? फाइव फोर ज़ीरो। इसको हमें डिनोट करना है। इसको हम कैसे लिख सकते हैं? फाइव हंड्रेड प्लस फोर्टी। और फोर्टी को कैसे लिख सकते हैं अगेन हम? फिफ्टी माइनस टेन। फाइव हंड्रेड को लिखा प्लस फोर्टी लाने के लिए हमारा क्या हो जाएगा? फिफ्टी माइनस टेन। ये बहुत इजी मेथड है और इसमें एरर्स नहीं होते बिल्कुल भी, इसीलिए आप इसको प्रेफर करिए। देखिए 500 को डी से लिखेंगे और 50 लाने के लिए आपने क्या करना है? एल लिखना है और एल में से क्या माइनस कर देना है? 10। तो डी एक्स एल कितना हो गया? 540। है ना इजी। इसी तरीके से हम क्या लिखेंगे अपना एट नाइन फाइव। तो वो भी हमारे किस तरीके से लिखेंगे हम इसको? 500 प्लस 300 प्लस फाइव और थ्री कितना हो गया? 800 प्लस हम उसमें क्या और जोड़ेंगे? 90 माइनस हंड्रेड कर हंड्रेड माइनस टेन करेंगे तो 90 आ जाएगा प्लस फाइव आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो यहाँ हमारा आएगा 95। इसको लिखने के लिए क्या आएगा? 500 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 100 और हम क्या करेंगे, 100 में से 10 को माइनस कर देंगे और प्लस फाइव, ये हमारा आ गया, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसको न्यूमरल उसमें अपना रोमन न्यूमरल्स में लिख लेंगे। तो 500 के लिए हमारे पास क्या है, डी है, क्या है, डी। अगेन 100 के लिए हमारे पास क्या है, सी। तो हमारे कितने सी आ जाएंगे, थ्री सी आ जाएंगे हमारे पास। और हम क्या करेंगे, एक सी में से हम माइनस क्या कर देंगे, 10 माइनस कर देंगे और 5। तो D triple C X C भी हमारा आ गया, ये नंबर आ गया जिसको हमें लिखना है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको भी निकाल लेंगे। अब हमारे पास रहते हैं जो नेक्स्ट हमें करना है वो है हमारा write the following in Hindu Arabic numerals. तो हम पहले क्लियर कर लेते हैं और उसके बाद हम इनको भी करते हैं। अभी अगर आपको नहीं समझ में आए तो आप वीडियो पीछे करके इसको दोबारा से रन करके समझ सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा स्पेस कम हो रहा था इसलिए मैंने इसको पहले रब कर लिया है और अब हम कर लेते हैं अपना दोबारा से पेन चूज करके रेड कलर ले लेते हैं या फिर ब्लू। अब हम लिखते हैं हिंदू न्यूमरल्स में और पहला ले लेते हैं अपना क्वेश्चन। हमें क्या लिखना है, ट्रिपल एक्स आई वी। तो इसको भी हम अलग-अलग कर लेते हैं। पहले देखिए क्या है, ट्रिपल एक्स है प्लस हमारा कितना है, आई वी है। अब आप देख रहे हैं ट्रिपल एक्स का मतलब क्या हो गया, थर्टी, यानी कि ten plus ten plus ten, और ये कितना हो गया हमारा फोर। तो नंबर हमारा कितना आ गया, thirty four. Is there any confusion? अब हम सेकंड पे जाते हैं अपना, जो है D double X V I I. तो इसको भी हम उसी तरीके से अलग-अलग कर लेते हैं। डी प्लस दो एक्स है हमारे पास प्लस we दो आई है। डी को हम क्या लिखते हैं, फाइव हंड्रेड प्लस ये क्या हो गए हमारे दो टेन है तो ट्वेंटी हो गए, ten plus ten plus five के साथ टू वन है तो कितना हो गया सेवन। तो नंबर क्या हो गया हमारा फाइव हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। इस तरीके से हम सारे नंबर्स को हिंदू अरेबिक नोटेशन में चेंज कर लेंगे। तो पहले आप क्या करेंगे, नंबर को जैसे मैंने आपको सिखाया एक्सपेंड करके लिख लेंगे, जिससे फर्दर कंफ्यूजन ना हो, और इसको आप रिपीट करके देख सकते हैं, आपको clear. Word problems are the essential part of your exam, इसलिए आपको वर्ड प्रॉब्लम्स को बहुत क्लियरली करना होता है। तो हम अपनी वर्ड प्रॉब्लम्स को अब शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, और क्लियरली हमको पढ़ना होता है। कंसंट्रेशन बहुत ज़रूरी है। आप अगर कंसंट्रेशन नहीं रखते हैं तो क्या होता है, मिस्टेक्स हो जाती हैं। तो पहले हमें बहुत ध्यान से अपने क्वेश्चन को रीड करना है, हमसे क्या पूछा है और उस तरीके से हमें उसको लिखना है। तो और दूसरा, हमें स्टेटमेंट्स के नंबर होते हैं, स्टेटमेंट्स हमें ज़रूर लिखने होते हैं। तो पहले आप यहाँ स्टेटमेंट्स राइट आउट करेंगे, उसके बाद आप आगे कैलकुलेशंस करेंगे। तो एग्जीबिशन जो A book exhibition was held for 4 days in a school. The number of tickets sold at the counter on the first, second, third and final day was respectively 1094, 1812, 2050, 70551. Find the total number of tickets sold on all the all the four days. तो आपको क्लियरली इसमें सारे के सारे स्टेटमेंट्स लिखने होंगे कि फर्स्ट स्टेटमेंट क्या आएगा, number of days book exhibition held held is equal to four. आपकी एग्जीबिशन जो हो रही है वो कितने दिन के लिए हो रही है, फोर डेज तक चली है। फिर फर्स्ट आप स्टेटमेंट लिखेंगे कि number of ticket sold on first day, तो फर्स्ट डे के जितने भी टिकट सोल्ड हुए हैं वो लिखेंगे, राइट आउट करेंगे। फिर number of ticket sold second day, number of ticket sold third day, number of ticket sold fourth day. और अब आप इनको कर देंगे प्लस, क्योंकि यहाँ आपसे टोटल पूछा है। टोटल मीन्स आपको क्या करना होगा, एडिशन करना होगा। एडिशन करना सारे बच्चों को अच्छे से आता है और आपका आंसर इसका 7707 आप लिख देंगे इन सबको ऐड करके। सेकंड क्वेश्चन है, Shekhar is a famous cricket player. He has so far scored 6,980 runs in test matches. He wishes to complete 10,000 runs. How many more runs does he need? तो उसने अब तक जो रन स्कोर किए हैं वो आप लिखेंगे, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट लिखेंगे। अब उसको कितना स्कोर करने का मन है, 10,000। अभी तक कितना स्कोर किया है वो हमें लिखना है क्लियरली 6,980 और इसको हमें माइनस करना है क्योंकि हमसे मोर रन्स पूछा है। यहाँ हमें निकालना है डिफरेंस, यानी कि हमें करना है सब्ट्रैक्शन। अब आप कैरी लेंगे और कैरी लेके यहाँ आपका कितना हो जाएगा 10 9, यहाँ भी 9, 0 में से 0 गया 9, 10 में से 8 तो 2, 9 में से 9 0, अगेन 9 में से 6 माइनस कर दिया 3, तो उसको 3200 रन्स मोर बनाने हैं अभी 10,000 करने के लिए। क्लियर? थर्ड क्वेश्चन देखिए, in an election the successful candidate registered five lakh seventy seven thousand five hundred votes and his nearest rival secured three lakh forty eight thousand seven hundred votes. By what margin did he successfully candidate win the election? तो पहला हमारा स्टेटमेंट आएगा कि जो सक्सेसफुल कैंडिडेट है उसके रजिस्ट्रेशन कितने हैं। तो the successful candidate registered five lakh seventy seven thousand five hundred votes. फिर आप देंगे जो उसका राइवल है उसने जितने वोट्स किए हैं उसका स्टेटमेंट देंगे। पूरा लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ लेकिन आपको लिखना है, इन दोनों को आप माइनस कर देंगे।
आपको मार्जिन बताना है कि जो जीता है वो कितने मार्जिन से जीता है, यानी कि आपको क्या करना है, माइनस करके दिखाना है, ठीक है। तो अब हम इसको माइनस कर देते हैं, ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ आपको कैरी लेना पड़ेगा, तो ये कितना हो गया, फिफ्टीन हो जाएगा फाइव की जगह पे, और फिफ्टीन में से आपको क्या माइनस करना है, सेवन, तो आपका आ जाएगा एट, यहाँ रह गया आपका सिक्स, तो ये हो जाएगा कैरी लेने से सिक्सटीन में से एट, तो एट, यहाँ आपका लेफ्ट आउट रह गया सिक्स, सेवन की जगह फोर में से गया तो टू आ गया, फाइव में से थ्री टू, तो आपका जो मार्जिन है वो कितने का आ गया, two lakh twenty eight thousand eight hundred, यानी कि जो जीता है उसने इतने ज़्यादा मोर वोट्स गेन किए हैं, ठीक है। तो ये भी आपको लिखना होगा स्टेटमेंट में कि इतने मार्जिन से वो जीता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Kirti book store sold books worth rupees two eight five eight nine one in the first week of June and books worth now in second week of the month. How much was the sale for the two weeks together? In which week was the sale greater than and by how much? तो आपको क्या करना है कि इस क्वेश्चन में आपको पूछा है कि आपकी दोनों वीक्स में टुगेदर साथ में सेल कितनी हुई है, ठीक है ना। तो आपको प्लस करना है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप टू, सॉरी कुछ गड़बड़ हो रहा है, two eight five eight nine one और कितना है four zero zero seven six eight, इसको आपको क्या करना होगा, प्लस करना होगा, तो आपका कितना आ जाएगा, टू, टू वीक्स में जो सेल हुई है आपकी टुगेदर वो आपकी आ जाएगी निकल कर, ठीक है ना। और किस में ज़्यादा हुई है तो आप देख रहे हैं कि जून में जो है उन्होंने ज़्यादा की है, जून में ये वाली सेल हुई है और सेकेंड वीक ऑफ मंथ में ये किया है इन्होंने, है ना। तो दूसरे वीक में उनकी सेल ज़्यादा हुई है। अब इसको हम प्लस करके बता देते हैं कि एट और वन कितना हो गया आपका, नाइन, नाइन और सिक्स फिफ्टीन, फाइव आ गया, वन हमारा कैरी हो गया, तो ये सिक्सटीन, सिक्स आ गया, five one six eight four two six, six lakh eighty six thousand six hundred fifty nine इतने वर्थ की बुक्स उन्होंने क्या की? सोल्ड कर दी कितने में? जून में टू वीक्स में। ठीक है? और ये जो है फ़र्स्ट की सेल थी, ये है सेकंड की। उन्होंने पूछा है किसकी ग्रेटर थी? तो ग्रेटर है हमारी सेकंड वीक में। कितनी है वो? Four zero zero seven six eight. ये हमारे क्या हो गए? आंसर हो गए। अब आपको निकालना है डिफरेंस, ग्रेटेस्ट और लीस्ट फाइव डिजिट नंबर, और उसमें हमें नंबर भी दी हुई है यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम नंबर लिखेंगे। आप ग्रेटेस्ट नंबर लिखिए इन डिजिट से मिला के, तो आपको इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिख देना होता है, तो आपका आ जाता है ग्रेट नंबर। स्मॉल नंबर के लिए हम उसी को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख देते हैं, तो हमारा आ जाता है स्मॉल नंबर। इसको हमें दोनों को कर देना होता है माइनस। अब यहाँ कितना हो जाएगा? ट्वेल्व। हमें कैरी लेना पड़ेगा। ट्वेल्व में से हम कितना माइनस कर देंगे? सेवन आ जाएगा फाइव। यहाँ रह गया हमारा टू, टू को कैरी लेंगे अगेन ट्वेल्व, ट्वेल्व में से सिक्स गया सिक्स, फोर की जगह रह गया थ्री, हो गया थर्टीन, थर्टीन में से फोर गया नाइन, यहाँ हो गया फाइव, फाइव में से थ्री गया टू, और सेवन में से टू गया तो हमारा आ गया फाइव। तो ये हमारा क्या हो गया? स्मॉलेस्ट और ग्रेट नंबर का डिफरेंस। क्लियर? इस तरीके से हमको डिफरेंस निकालना है। पहले ग्रेट और स्मॉल नंबर बनाना है और फिर उनका डिफरेंस निकाल कर दिख देना है। अगला हमारा आता है कि स्क्रूज बनाते हैं साहब एक दिन में कितने बनाते हैं? 2825। अब मंथ ऑफ जनवरी में कितने बना दिए? तो देखो कभी भी अगर आपको सिंपली मंथ लिखा हो तो आप 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन स्पेसिफाई कर दिया हो तो आपको देखना पड़ेगा कि उस मंथ में कितने डेज होते हैं। जैसे यहाँ हमें स्पेसिफाई कर दिया जनवरी, और हमें पता है कि जनवरी में 31 डेज होते हैं, तो हम इसको 30 से नहीं 31 से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, और मल्टीप्लिकेशन तो आपको आता है सबको, आंसर लिख दूं या फिर मल्टीप्लाई करके ही दिखाऊं? तो इसका आंसर आएगा eighty seven five seven five screws, eight thousand eighty seven thousand five hundred seventy five, इतने स्क्रूज हम जो है बना लेते हैं। तो इसको एक साथ आप माइनस कर सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से आप मल्टीप्लाई करेंगे, फिर आप थ्री से करेंगे। ठीक है, फाइव सेवन आएगा फोर एट, इन दोनों को हम प्लस कर देंगे और हमारा ये आंसर आ जाएगा। इस तरीके से हम इसको इसको करना है।
A merchant had 78,592 with her. She placed an order for purchasing 40 radio sets at 1200 each. तो अब आप यहाँ देख रहे हैं आपको वन की कॉस्ट दी हुई है। वन की कॉस्ट कितनी है? 1200 और आपने कितने खरीदने हैं? 40 तो आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो 48,000 तो आपकी कॉस्ट आ जाएगी, क्या कहते हैं, कितने आपने परचेज करने हैं? 40 रेडियो सेट्स। तो यहाँ आपका स्टेटमेंट आ जाएगा cost for purchasing 40 radio sets, cost for 40 radio sets, ठीक, कितनी हो गई? 48,000। अब आपको हमेशा जब कभी भी एक का दिया हो और ज़्यादा का पूछा हो तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। अब आपके पास पहले से कितने रुपीस थे? 78,592। कॉस्ट क्या आई? 48,000। अब हम इनको क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे, सिंपल, ठीक है। और इसको माइनस करके हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो ये आ गया two nine five zero seven में से फोर गया three, thirty thousand five hundred ninety two rupees जो है वो आपके पास लेफ्ट आउट रह गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक स्टूडेंट को मल्टीप्लाई करना था सेवन टू थ्री सिक्स को सिक्सटी फाइव से क्या करना था? मल्टीप्लाई। नहीं, उसने एक student multiplied seven two three six by sixty five, ठीक है, जबकि उसको इस नंबर को मल्टीप्लाई करना था फिफ्टी सिक्स से। इन्होंने पूछा है कि do you need to do both the multiplication? जी नहीं, आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप इतने बड़े बड़े मल्टीप्लिकेशन करते रहें, है ना। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कि आप लेबोरियस से ज़बरदस्ती लगे रहें बेकार में, तो ऐसा हमें नहीं करना है। उसने क्या किया, सिंपली 65 से मल्टीप्लाई कर दिया इस नंबर को, करना था 56 से। हमें क्या पूछा है कि इसको मल्टीप्लाई कीजिए, फिर इसको कीजिए, फिर दोनों में क्या बताइए डिफरेंस। डिफरेंस के लिए क्या करते हैं, माइनस करते हैं। अब आपको दिख रहा है कि इस पूरे में 7236 जो है वो दोनों में है, तो इसको हम कॉमन ले सकते हैं। ये क्या है, कॉमन है, दोनों में है, तो अंदर क्या बचेगा, 65 माइनस फिफ्टी सिक्स। Seven two three six multiply का साइन होता है यहाँ, जहाँ कुछ नहीं होता है वहाँ। अब आप माइनस कर दीजिए, 65 में से क्या माइनस करना है, 56। यहाँ क्या हो गया, 15, यहाँ क्या रह गया, 5। 15 में से 6 माइनस करेंगे अगर आप, तो यहाँ क्या आएगा, 9। क्लियर।
फाइव में से फाइव गया, कुछ नहीं हुआ, तो यहाँ आपका नाइन से आपको सिर्फ इसको मल्टीप्लाई करना है और आपका आंसर आ जाएगा निकल के, ठीक है। तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है कि आप अलग-अलग तरीके से इसको करें, बल्कि आप इसको एक ही बार में कर लेंगे और इसका नंबर आपको जो डिफरेंस है वो आ जाएगा, जो आंसर है आपका six five one two four. Clear, ये आपका आंसर है। आपको क्या करना पड़ता वरना, यहाँ देखिए आसानी से आपने क्या किया, 65 और 56 को माइनस किया, 9 निकाला और उससे माइनस करके मल्टीप्लाई करके आपका आंसर आ गया। अदरवाइज आपको क्या करना होता, एक बार इसको 65 से मल्टीप्लाई करना होता, एक बार आपको 56 से मल्टीप्लाई करना होता, तब आपका नंबर आता। दूसरा तरीका क्या होता, 7236 को 65 से मल्टीप्लाई करना पड़ता, फिर से 7236 को हमें 56 से मल्टीप्लाई करना होता और हमें आंसर्स निकालने होते अपने। उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करिया और हमारा आंसर आ गया वन सिक्स। अब हम इनको क्या कर देंगे, माइनस करेंगे डिफरेंस निकालने के लिए, तो four zero five two one six, तब हमारा आंसर आएगा six five one two four. इसके लिए बजाय हम यहाँ क्या किया, डायरेक्ट मेथड किया और कॉमन लेके नाइन से मल्टीप्लाई करके इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। तो आप देख लीजिएगा जो आपको बेटर लगता है, पर मुझे लगता है फर्स्ट वाला जो हमारा तरीका है ये वाला, ये ज़्यादा अच्छा है, इसको आप ज़्यादा आसानी से जल्दी से कर सकते हैं। और हमें वैसे भी मेथड सीखने होते हैं क्विक फॉर्म में करने के, जहां हम जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को कर सकें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक आपको स्टिच करनी है शर्ट, जिसके लिए आपको दो मीटर और 15 सेंटीमीटर क्लोथ नीडेड है। Out of 40 metre cloth how many shirts can we stitch and how much cloth will remain, कितना आप बना लेंगे और कितना आपके पास बच जाएगा, ठीक है ना, ये आपको निकालना है। तो इसमें आपको एक बनाने के लिए कितना चाहिए, टू मीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो पहले हम इस पूरे को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो टू मीटर बराबर 200 सेंटीमीटर और उसमें आपको 15 और प्लस करना है, तो हमारा कितना आ गया 215 सेंटीमीटर। ये तो आ गया हमारा क्लोथ, क्योंकि वन मीटर बराबर कितना होता है 100 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमने इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया।
अब हमारा टोटल क्लोथ हमें देखना है कितना है। टोटल क्लोथ हमारा है 40 मीटर, तो इसको भी हमें कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। तो हमारा कितना आ जाएगा ये सेंटीमीटर में कन्वर्ट करके, एक मीटर बराबर कितना हो गया वन थाउजेंड सेंटीमीटर, तो हमारा ये फोर्टी थाउजेंड सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। फोर्टी थाउजेंड सेंटीमीटर को किससे करना है हमें, टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन से, ठीक। तो इसको डिवाइड करने पर पहले वन जा जाएगा तो टू वन फाइव, क्योंकि सेकंड करेंगे तो हमारा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम माइनस कर देंगे, टेन में से फाइव गया, फाइव आ गया, इधर कैरी लिया तो टेन हो गया, यहाँ नाइन, नाइन में से वन गया एट, यहाँ कितना रह गया थ्री, थ्री में से टू गया वन आ गया एट फाइव, और ये हमारा नीचे आएगा तो कितना हो गया वन एट फाइव ज़ीरो। अब हम एट जा लगा देंगे तो इसके नीचे आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करके वन सेवन टू ज़ीरो, इसको हम माइनस करेंगे तो हमारे पास वन थर्टी बच जाएगा। यानी कि आपको इसे बनाने के लिए जो इन्होंने पूछा है कि कितनी आपकी शर्ट्स बन जाएंगी, तो 18 तो आपकी शर्ट्स पूरी पूरी बन जाएंगी, ठीक है, और आपके पास 130 सेंटीमीटर कपड़ा जो है वो बच जाएगा। तो पहले आप क्या करेंगे, सबको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, फिर उसको डिवाइड करेंगे और तब आपका आंसर आएगा फाइनली, है ना। हमेशा हम ये ध्यान रखते हैं कि जो हमारी बाद में सेंटीमीटर या मीटर जो भी जिसमें भी हम कर रहे हैं वो फिगर्स हमारी सेम रहनी चाहिए, है ना। तो उसी तरीके से हमने सबको सेंटीमीटर में चेंज किया और फिर अपना आंसर निकाल लिया। अब आपकी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। ये टेंथ क्वेश्चन अब हम करने जा रहे हैं और इसमें ज़्यादातर में प्लस माइनस या मल्टीप्लिकेशन ही करना है, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर की आपकी एक्सरसाइज है ये। और सारे क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए। अब ये देखिए, medicine is packed in boxes each weighing four K G five hundred gram. तो सबसे पहले मैंने आपको पहले भी बताया लास्ट में कि यूनिट्स का ध्यान रखना होता है। यहाँ के जी है, यहाँ ग्राम है, तो आपको इसको एक ही यूनिट में कन्वर्ट करना होगा। यूनिट्स हमारी सेम रहनी चाहिए, इसको भी हमें ग्राम में कन्वर्ट करना होगा। तो सबसे पहले हम यूनिट्स चेंज कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि हम कितना कैरी कर सकते हैं। तो स्टेटमेंट लिखना बहुत ज़रूरी होता है। Weight of one box, statements के भी नंबर होते हैं और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। फोर के जी 500 ग्राम। इसको कन्वर्ट करिए तो ये कितना हो जाएगा? 4000 ठीक है? प्लस 500 ग्राम। इनको ऐड किया अगर तो हमारा आ गया 4500 ग्राम। क्यों? क्योंकि वन के जी बराबर कितना होता है? वन थाउज़ेंड ग्राम। क्लियर? तो इस तरीके से हमने पहले क्या निकाला? वेट ऑफ़ वन बॉक्स निकाला। अब आप देख रहे हैं कि हमें नंबर ऑफ़ बॉक्सेस जो लोडेड दे रखा है ना यहाँ पर, वो डिजिट भी किसमें दे रखी है? 800 किलोग्राम दे रखी है तो उसको भी हमें कन्वर्ट करना होगा। तो number of boxes can loaded is equal to 800 kg तो ये 800 नहीं रहेगा, आप इसको क्या करेंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे थाउज़ेंड से, क्योंकि इसको भी आप कन्वर्ट कर देंगे ग्राम में। और ग्राम्स में कन्वर्ट करने के बाद ये आपका आ जाएगा 8 इस तरीके से 8 लाख ग्राम। अब आपको क्या करना है, इसको निकालने के बाद आप इसको 45 से डिवाइड कर देंगे। ये आ गया ना आपका 4500 ग्राम, ये 8 लाख आ गया, इनको आपस में हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। देखिए फोर फाइव के साथ दो ज़ीरो है, तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो रिप्लेस हो जाएँगे, आपके पास 8000 बच जाएगा। इसको हमें इससे डिवाइड करना है, तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गए, तो आपका 8000 बचा आपके पास। इसको आप 45 से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो 45 बन जा 45, माइनस कर दीजिए तो 10 में से यहाँ कैरी ले लेंगे, 10 हो जाएगा, 5 गया तो 5 आ गया, ये 10 हो गया, ये 7 हो गया, 7 में से 4 गया तो 3 आ गया, ये 0 हमारा नीचे आ गया, कितना आ गया, 350 हो गया। अब 45 सेवन जा होता है 315, माइनस कर दिया हमने तो हमारे पास आ गया अगेन 35 और ये वाला ज़ीरो भी हमने नीचे ले लिया, तो ये 350 हो गया। फर्स्ट सेवन जा लगाएँगे, फिर 315 आ जाएगा और माइनस करेंगे तो 35 ग्राम हमारा बचेगा। यानी कि हमारे कितने बॉक्स हम लोड कर सकते हैं, तो 177 box can be लोडेड, ये हम इसमें लोड कर सकते हैं। ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the distance between the school and students house is 1 kilometre 875 metre, every day she walks both ways, find the total distance covered by her in 6 days. अब इसी तरीके से ये दो क्वेश्चंस मैं आपके लिए क-, अ, छोड़ रही हूँ कि आप मुझे कमेंट करें कि आप ये कर पाए या नहीं कर पाए, नहीं तो मैं नेक्स्ट स्लाइड में इसको भी कर, पूरा आपको समझाऊंगी। देखिए डिस्टेंस स्कूल की और स्टूडेंट के हाउस की है 1 किलोमीटर 875 मीटर। अब बोथ द वेज वो ज़्यादा है तो ये डबल हो गई नहीं हो गई, क्लियर हो रहा है आपको? और 6 डेज का बताना है तो पहले तो आप इसको डबल कीजिए और यूनिट सेम कीजिए, फिर 6 से आपको उसको मल्टीप्लाई करना है। इसी तरीके से एक vessel has 4 litres and 500 millilitre of curd. अब यहाँ मिलीलीटर और लीटर दोनों में दिया है तो पहले आप यूनिट सेम करेंगे, ठीक, फिर आपको बताना है कि how many glasses each of 25 M L capacity can be filled. बहुत ईजी है, आप सिर्फ उसको यूनिट चेंज करिए और उसके बाद उसको मल्टीप्लाई, उसको आपको 25 से डिवाइड करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपकी एक्सरसाइज थी जिसमें आपको सिर्फ प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवाइडेशन करना था। पूरी एक्सरसाइज आपकी ये कम। Thank you for watching this video. मैंने पूरी कोशिश की कि मैं आपको समझा पाऊँ, सारे टॉपिक्स को क्लियर करा पाऊँ। I hope so कि आपको क्लियर हुआ होगा और आपको अच्छा लगा होगा और आप अच्छे नंबर लाएंगे। थैंक यू अगेन, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then bye.